नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम। दोस्तों, यहाँ पर हम बात करेंगे नई शिक्षक भर्ती और यूपीपी कांस्टेबल भर्ती जो आपकी छब्बीस हज़ार पर आने वाली है। और यहाँ पर हम आपको बता दें, पूरा शेड्यूल जारी कर दिया गया है, कब होगी इसकी परीक्षा, कब से होंगे ऑनलाइन आवेदन, सारी बातें हम आपको इस वीडियो में बताएँगे। और नई शिक्षक भर्ती के बारे में भी आपके पास यहाँ पर इस वीडियो में एक बड़ी सूचना है कि सत्रह नहीं, यहाँ पर साठ हज़ार से अधिक पद पर हो सकती है नई शिक्षक भर्ती। पूरी खबर आपको बताएँगे इस वीडियो में, लेकिन इससे पहले अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को पहले सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएँ। चलिए चालू करते हैं अपना वीडियो। तो इस पेपर के अनुसार, अमर उजाला पेपर के अनुसार यहाँ पर आज सिपाहियों और बेसिक शिक्षकों की भर्ती जल्द होने वाली है। यहाँ पर अब पूरा उत्तर प्रदेश यूपीपी यानी कि सिपाहियों की भर्ती के लिए पूरा शेड्यूल जारी कर दिया गया है। हम आपको बताएँगे कि, कि कब आपके ऑनलाइन आवेदन होंगे और कब से आपका यहाँ पर पेपर वगैरह सब के बारे में यहाँ पर बताया गया है। उत्तर प्रदेश और बेसिक शिक्षा में यहाँ पर हाँ हज़ारों पदों पर भर्ती जल्द शुरू होने वाली है। इसके लिए छब्बीस हज़ार यहाँ पर आप देख लीजिए, छब्बीस हज़ार सिपाहियों की भर्ती होगी, जबकि बेसिक शिक्षा सहायक अध्यापक के लिए सत्रह हज़ार से अधिक पदों पर भर्ती होने वाली है। दोस्तों, ये पद बढ़ भी सकते हैं और यहाँ पर हम आप, आपको बता दें कि यूपीपी के बारे में बात कर लेते हैं और यहाँ पर छब्बीस हज़ार दो सौ दस और एक सौ बहत्तर फायरमैन के भर्ती के लिए विज्ञापन आपका जो है मई के अंत तक जारी होगा। यहाँ पर पूरी जानकारी आपको दी जाती है कि मई के अंत में ये विज्ञापन जारी होगा। यहाँ पर जुलाई में परीक्षा होगी। बहुत बड़ी बात है कि जुलाई में इसकी परीक्षा होने वाली है और उसके बाद दिसंबर तक अंतिम चयन परिणाम घोषित करने का लक्ष्य है। यहाँ पर हम आपको बता दें कि जुलाई में आपकी परीक्षा होने वाली है और दिसंबर में अंतिम रूप से आपका चयन हो जाएगा। उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती बोर्ड के चेयरमैन राजकुमार विश्वकर्मा ने कहा है कि भर्ती के लिए एजेंसी की प्रक्रिया शुरू हो चुकी है और यहाँ पर जो अप्रैल मध्य तक पूरी कर ली जाएगी, फिर सरकार से अनुमोदन लेकर मई के अंत तक विज्ञापन जारी किया जाएगा। इस पर, इस भर्ती में 20 परसेंट महिलाओं के पद आरक्षित किए गए हैं, जैसा कि पहले भी होता रहा है। इसके बाद हम लोग बात करते हैं बेसिक शिक्षा यानी कि प्राइमरी टीचर की जो वैकेंसी आने वाली है। कुल मिलाकर यहाँ पर सात साठ हज़ार से अधिक पद खाली हैं, लेकिन यहाँ पर सत्रह हज़ार पदों का विज्ञापन जारी करने की घोषणा की गई थी, लेकिन अब पदों की संख्या बढ़ जाएगी और जैसे ही चुनाव आचार संहिता यानी कि आचार संहिता तो ख़त्म हो चुकी है, मंत्रिमंडल की बैठक में यहाँ पर जैसे ही मुख्यमंत्री के शपथ ग्रहण होता है वैसे ही यहाँ से एक बड़ी भर्ती का आपको देखने को मिल सकती है बेसिक शिक्षा विभाग में। और आपके लिए बहुत अच्छी खबर है कि आप लोग तैयारी करते रहिए। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर जरूर करना। जय हिंद, जय भारत।